Hello everyone, welcome to result guru. सभी का Result Guru के प्लेटफॉर्म पर बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बात कर लेते हैं आपके एमटीएस हवलदार पोस्ट का रिजल्ट आउट हो चुका है जो आपने 2022 में दिया था। अब कुछ बच्चों को ये कंफ्यूजन हो रहा है कि ये एमटीएस का रिजल्ट है या एमटीएस में हवलदार की पोस्ट का रिजल्ट है। तो मैं आपको बता देती हूँ, ये हवलदार पोस्ट का आपका रिजल्ट जारी हुआ है। इसके बाद आपका पीईटी और पीएसटी कराया जाएगा, उसका भी आपको नोटिस दे दिया जाएगा ऑफिशियल वेबसाइट पर कि कब कब आपका कहाँ और कब एग्जाम पीईटी और पीएसटी आपका होना है। तो जो बच्चे डर रहे हैं कि ये एमटीएस का एज अ होल रिजल्ट आया है, तो डरने की जरूरत नहीं है। जब आप इसके लिस्ट में जाएंगे कि कितने नाम हैं, तो 2900 समथिंग आपको नाम नजर आ रहे हैं। तो कैसे हो सकता है, क्योंकि SSC MTS में आपकी टोटल वैकेंसी 12,000 के करीब दी गई थी। तो जब 12,000 के करीब आपकी टोटल वैकेंसी है तो 3,000 नाम वो लिस्ट में कैसे दे सकते हैं। उन्होंने साफ-साफ वैसे भी इस नोटिस में बोला है कि ये आपकी पोस्ट हवलदार को लेकर है। बात कर लेते हैं पॉइंट टू पॉइंट, पॉइंट आपसे क्या कहा जा रहा है। देखो यहाँ पे बोल रहा है जो आपका सिलेक्शन कंप्यूटर बेस्ड जो आपका एग्जाम हुआ था, कौन कौन सी डेट्स में हुआ था आपका, सेकेंड मई से 19 मई तक हुआ था, ठीक है, सेकेंड मई से 19 मई, मई तक हुआ था और 13 जून से 20 जून तक हुआ था डिफरेंट डिफरेंट सेंटर्स में, ठीक है। ये आपका एग्जाम हो गया था। एक इस बेस पे हुआ था आपके रीजनिंग और मैथ्स हुआ था पहले, पहले फेज में, और दूसरे, आ, दूसरे वाली जो डेट्स हैं वो जून की, उसमें आपका इंग्लिश और जीके हुआ था, ठीक है। तो आपने अगर इंग्लिश और रीजनिंग और मैथ्स अगर आपने पहला वाला सेक्शन पास किया था तभी आपने सेकंड वाला पेपर दिया था, ये सभी को याद होगा। तो सेकंड वाला जो पेपर दिया था उसी के बेस पे आपकी क्या आई है, आपको ये लिस्ट दी गई है कि कौन बच्चे पीएसटी और पीईटी के लिए एलिजिबल हैं। अब बात कर लेते हैं, देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है आपका, based on their normalisation score of session second. मैंने बता दिया आपको कि वो सेशन सेकंड के बेस पर क्या दिया है उन्होंने, ये रिजल्ट जारी किया है। अब क्या बोल रहा है यहां पर देखो, as per 18 of the notice of examination candidates have been shortlisted for PET और PST based on their performance in session second. ये बात बता चुकी हूँ। Candidates who did not qualify in section 1 were not eligible for evaluation of uh, session second. तो आपको पता है कि जो बच्चे क्वालिफाई नहीं कर पाए थे सेशन 1 को, उन्होंने वो नहीं दे पाए थे सेशन 2 का एग्जाम, ठीक है। तो minimum qualifying marks in session 1 and session 2 of computer based examination are as follows. यहाँ पर देखो यहाँ पर आपको सेक्शन टू के जिन बच्चों के यू आर कैटेगरी में तीस परसेंट मिनिमम थे, O B, O B S E W S में ट्वेंटी फाइव परसेंट थे, अदर कैटेगरीज में ट्वेंटी परसेंट थे, तो उन बच्चों का नाम यहाँ पर क्वालिफाई उन बच्चों को किया गया है। ठीक है, आगे देख लेते हैं the candidate who fail to qualify for PET और पीएसटी। अगर बच्चा पीईटी और पीएसटी में फेल हो जाता है उसे क्वालिफाई करने से, तो इस केस में क्या होगा, क्या वो एमटीएस के लिए एलिजिबल है, क्या उसने, क्या उसे एमटीएस की कैटेगरी में रखा जाएगा या निकाल दिया जाएगा? तो वो यहाँ पर बोल रहा है कि however if such candidates get shortlisted for the post of MTS, their candidature will remain valid for the post of MTS। तो डरने की जरूरत नहीं है, वो बच्चे भी क्या होंगे, अगर वो कट ऑफ क्वालिफाई कर रहे हैं एमटीएस की, तो उन बच्चों को भी एमटीएस में, आ, एमटीएस के लिए आगे बढ़ाया जाएगा, उनकी जॉब आराम से लग जाएगी। तो इस पर डरने की जरूरत नहीं है कि अगर इस लिस्ट में आपका नाम है और इन, इनमें आपका नाम नहीं आता तो एमटीएस में आपको कंसीडर नहीं करेंगे, तो बिल्कुल एमटीएस में भी आपको कंसीडर करेंगे। यहाँ पर देख लेते हैं, ये इन्होंने देखो तीन हजार वैकेंसी, तीन हजार यहाँ पर आपको नाम दिए गए हैं बच्चों के, किस तरीके से दिए गए हैं। ईडब्ल्यूएस में टू फिफ्टी, एससी में फाइव थर्टी और यहाँ पर देखोगे यूआर में एक हजार पाँच बच्चों के नाम यहाँ पर सिलेक्ट किए गए हैं। आगे देख लेते हैं अगर, तो यहाँ पर देखो as per the resolution criteria mention, ठीक है, and in case we are more than one candidate, अगर किसी कैंडिडेट के, किसी दो कैंडिडेट के या तीन कैंडिडेट्स के ऐसे हो गया है कि मार्क्स सेम आ रहे हैं, तो ऐसी सिचुएशन में क्या करेंगे? तो उन्होंने देखो एक सीरीज दे दी है कि पहले पहले को चेक करेंगे, वो नहीं हुआ तो दूसरे को चेक करेंगे, वो नहीं हुआ तो तीसरे को चेक करेंगे, वो भी नहीं हुआ तो चौथे को चेक करेंगे। तो देखो पहला क्या है, पहला इन्होंने बोला कि marks in general awareness of session two, जो सेशन टू में आपके जनरल अवेयरनेस के मार्क्स थे उनको देखेंगे किसके ज्यादा हैं। अगर वहां पर भी हुआ कि बराबर मार्क्स हैं तो दूसरी चीज क्या देखेंगे कि टोटल नॉर्मलाइज मार्क्स उसके सेशन वन में पूरे में कितने थे। अगर वो भी बराबर हुए तो क्या करेंगे, डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से देखेंगे। इसमें हर पेपर में ऐसे ही होता है कि क्या करते हैं आप एज की प्रेफरेंस के हिसाब से दे देते हैं, जिसकी एज ज्यादा होती है उसे सिलेक्ट कर लिया जाता है, क्योंकि अगली बार उसके सिलेक्ट होने के, अगली बार उसके एलिजिबल होने के चांस क्या होते हैं, कम हो जाते हैं। ठीक है, alphabetical order of the names, उसके अगर वो भी नहीं होता है, अगर वो भी क्या है एज भी आपकी सेम आ रही है, तो अल्फाबेटिकल ऑर्डर से वो चूज कर लेंगे, जिसका अल्फाबेटिकल ऑर्डर के अकॉर्डिंग जो है वो नाम पहले आ जाएगा उसका सिलेक्शन ले लेंगे। वैसे इतना आगे तक पहुंच नहीं पाएंगे, पहले में ही या दूसरे में ही, दूसरे तक ही पहुंचना पड़ेगा। चलिए यहाँ पर देखो उन बच्चों की लिस्ट दे दी है जिन बच्चों के जो कैंडिडेचर है वो कैंसिल कर दिया है, उनके रिजल्ट को जारी नहीं किया है, उन्हें उनके रिजल्ट को कंसिडर ही नहीं करा है। ठीक है, ये कितने बच्चों का है, 46 डिबेट बच्चों का है, वो कोई भी वजह हो सकती है। ये एक लिस्ट दी है 102 बच्चों की, इसमें क्या है, due to suspected malpractices, क्या है कि किसी पे शक हो रहा है कि उन्होंने क्या है माल प्रैक्टिसेस की हैं, उन्होंने कुछ गलत किया है एग्जाम में, या तो चीटिंग की है या कुछ भी यूज़ किया है, ऐसा अगर देखने के लिए किसी भी बच्चे के साथ मिला है तो उन बच्चों को उन बच्चों का कैंडिडेचर यहाँ पर इन्होंने कैंसिल कर दिया है। अपना अपना रोल नंबर जाकर नोटिस में देख लेना कि किस किस का रोल नंबर है यहाँ पर, सही है। चलो और बात कर लेते हैं यहाँ पर The schedule of PT PST for the post of Havaldar will be available on the website। मैं आपको बता चुकी हूँ, ये वेबसाइट पर आपको दे दिया जाएगा इसका स्केड्यूल क्या रहने वाला है। फाइनल आंसर कीज जो आपको मिलेंगी वो किसके बेस पर होंगी? जो फाइनल आंसर कीज आपको मिलेंगी वो क्वालिफाइड स्टूडेंट को भी मिलेंगी और नॉन क्वालिफाइड स्टूडेंट दोनों को ही मिलने वाली हैं। तो और कब मिलेंगी? जब आपका रिजल्ट हो जाएगा जारी, ठीक है, जब आपका फाइनल रिजल्ट जारी हो जाएगा उसके बाद आपको आंसर कीज देखने को मिलेंगी। और एक बात है कि यहाँ पर जो हवलदार पोस्ट की आपकी पीटी पीएसटी कराया जाएगा उसके बाद ही आपका एमटीएस का रिजल्ट जारी होगा, क्योंकि एमटीएस के रिजल्ट में तो अब बाकी कुछ होना नहीं है, आप एग्जाम दे चुके हैं, आपका अब सिर्फ नाम ही आना है, सीधा सिलेक्शन ही होना है, तो और कुछ होना नहीं है। आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन क्या करेंगे ये लोग साथ में करा लेंगे, हवलदार की भी और इसकी भी। तो इन्होंने यहाँ पे नोटिस में दिए दिखा भी है कि आपका जो फाइनल रिजल्ट आउट होगा वो तभी होगा जब आपकी एमटीएस का सारा तामझाम पीएसटी पीईटी का हो जाएगा, तब आपको एक साथ जो है वो लिस्ट जारी की जाएगी एमटीएस और हवलदार की मिलाकर। तो तब तक के लिए आराम से बैठेंगे जब तक ये पीईटी पीएसटी नहीं हो जाता है, फिर इंतजार करना कि आपका जो फाइनल रिजल्ट आने वाला है वो कब तक आने वाला है, जल्दी ही आपको देखने के लिए मिल जाएगा। चलिए तो अभी फिलहाल इस सेशन को एंड करते हैं, फिर आपसे मुलाकात होगी अगले सेशन में किसी अगली अपडेट्स के अपडेट के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, bye bye, take care, see you, thank you so much.